हालो रिवन स्वागत आप सभी का माई एक्जाम यूट्यूब चैनल पर तो आज के उड़ों में हम करने वाले हैं जो एडवांस मैथ हमने स्टार्ट कर रखा उसका सेकिंड टोपिक हम करेंगे ट्रिग्नोमेट तो जितने भी आपके इंपोर्टेंट कोशन पुछे गए हैं एक्जाम पॉइंट ओव्यू से इंपोर्टेंट है वो हम सारे के सारे डिसकर्स करेंगे यदि आपने पहले की वीडियो नहीं देखिए तो आप सभी से रिक्वेस्ट है तो वीडियो जरूर देखिएगा तभी आप लोगों को कुछ समझे में आएगा कम्प्लीट एडव आपको दिया है तो इस चैनल को भी उतना ही प्यार दीजिए जितनी भी गैडलाइन्स है कि मैं त्यारी कैसे करता हूं क्या सीज़े मैंने पढ़ी हो सारी यहां पर आपको मिलेंगी तो यह भी चैनल जरूर आप सब्सक्राइब कर लें इसका भी लिंक आपको वीडियो के चैनल लिस्ट में मिल जाएगा तो स्टार्ट करते हैं तो पहला कुष्ण है ट्रिग्नोमेटरी का आप देखेंगे कुष्ण आपके CHS सेल वगयरा जो होगे MTS होगे वहीं से उठाए गए हैं तो पहले भी मैंने बताया था जो प्रेवियस यूर आपके हुए थे मैंने मै जो भी चीज़े आप लोगों को यहां पर बताऊंगा मैं वो नोट डाउन कर लेनी है तो हमें इसकी वैलू बतानी है क्या होनी है आप देखो हर एक बच्चे के मन में अलग-अलग आइडिया आएगा कि मैं कुष्ण को कैसे करो कोई इसको ट्रेंडल से करेंगे कोई प्लस टू कोई तो सबसे पहले जैसे ही मैंने कूशन पड़ा मेरे मन में एक ध्यान आया कि इसमें मैं टैन ठीटा कैसे बना सकता हूं यदि मैं इस पूरे कोशन को कोई टीटा से डिवाइड कर दू बन जाएगा कि नहीं सबीको पता कि टैन ठीटा की वैलू क्या होती है स साइन ठीटा य कोश ठीटा फर्च अटणका योज़ कर यह द openings जो दिया है वही तो यूज़ करना है कि टैन ठीटा कैसे यूज़ करूंस है कि साइनवाइड कोश मखूच बनेगा कैसे चैन को उपर भी और नीचे भी इसकोश ठीटा से डिवाइड कर दू तो 10 बनेगा का नहीं बनेगा बनेगा विल्कुल बनेगा आपको इसको से डिवाइड करूंगा तो साइन वाइड कोस क्या हो जाएगा टैन ठीटा क्या हो जाएगा टैन ठीटा इसको भी डिवाइड करना है उपर निचे इसको डिवाइड करूंगा तो एक एंसल हो जाएगा कोस ठीटा बा बन हो जाए गा बस यह आप लोगों को बनाना था कि जो दिया है वही वैलू में बना लोग और उस वैलू को पुट कर दो आप देखो यह साइन थीता पर को SU थीता क्या बन गया है तो यहां पर रगो 3 4 by 3 प्लस 2 नीचे भी यही है 3 4 by 3 माइनस में 2 तो 3 से 3 कटा 3 से 3 कटा 4 प्लस 2 6 और नीचे 4 माइनस 2 क्या हो गया 2 और इसको काटोगे तो आंसर कितना आजाएगा 3 तो हमार आंसर हो जाएगा 3 प्लस 2 यह आप लोगों को करना है कि जो चीज दी है वो मैं कैसे यहां पर बना सकता हूँ कुछ के दिमाग में आएगा कि triplet से triplet वहाँ पर यूज करेंगे जहां पर हमें कुशन असान दिखेंगे देखो यहां पर triplet बना तो सकता था फिर मैं science टीटा की value रगता कोस टीटा की तो हाँ पर मेरी calculation बढ़ जाती तो ऐसा नहीं करना है जैसे ही मेरे को लगे कि हाँ य अगला कुशन देखते हैं अगला कुशन यहां पर दिया है कि सीस्ट स्केरग अठीट किरता नेखिशी केंट सकीर थीटा ट प्लस तो देखेंगे इस question को देखा कि 4 power है कैसे निकलेंगी छोड़ देंगे लेकिन एक line का question है कैसे यहाँ पर एक आपका formula होना है यूज़ आप सभी को पता है कि यहाँ पर scare दिया है मैं 4 की power को 2 में तोड़ेंगे तभी तो use कर पाओगे इस question को आप यानिकि जो चीज दी है आप लोगों को वो आप लोगों को use करनी है वो क्या करनी है use करनी है तो 4 को 2 में कैसे तोड़ेंगे भई इस 4 power को मैं 2 में कैसे तोड़ू तो इसको मैं 2 की form में बना लेता हूँ ऐसे B square का square बना लिया की नहीं बना लिया देखो कैसे बनाया second square theta इसको square लिख लो 2 to the 4 10 square एक square अंदर लिख दिया और एक square कहां लिख दिया बाहर लिख दिया तो इस 4 को 2 की पार में तोड़ना है 2 to the 4 square of minus का formula यूज करना है यह बने गया आपका a square minus b square का formula यहाँ पे a की value क्या है a square है तो a square minus b square और a square plus b square formula बनेगा a minus b a plus b a की value यहाँ पे a square है और b की value क्या है b square तो a minus b a plus b यही आप लोगों को करना है a minus b second square theta minus 10 square theta a minus b और a plus b second square theta plus 10 square theta यह आप लोगों को यूज करना आप देखो इसकी value दी है 7 बटे 12 पलस वाले की आप सोचेंगे सर पलस वाले की तो value दी है minus की value कहां से आएगी भई यह आपकी unity identity होती है second square theta minus 10 square theta की value होती है 1 क्या होती है 1 यह आपको identity है यहां पर यूज करनी थी second square theta minus 10 square theta की value होती है 1 और इसको जब 1 से multiply करेंगे तो यह भी answer आजाएगा 7 बटे 12 तो क्या हो जाएगा answer यहां पर इस तरीके से आपको यह use करने है कि इसको मैं 2 में तोड़ूँगा और इसको a square minus b square का formula apply करूँगा a minus b a plus b यह आपकी value दी हुई है और इसमें आपने identity use करने है sequence square theta minus 10 square theta तो यहां पर आपने नई चीज़ सीखी है जो note कर लेनी है कि identity होती है आपकी यह sequence square theta minus 10 square theta की value होती है 1 ठीक है इसी तरीके से आपकी 2 identity होती है बता देता हूं मैं sin square theta plus cos square theta is equal to 1 यह भी आपकी identity होती है एक आपकी होती है cosecant minus court cosecant square theta minus court square theta is equal to 1 तो यह चीज़े आपको use करने होती है exam में next है अगला very very important question हर बार आपका exam में पूछा गया है cos 1 degree cos 2 degree इस तरीके से cos 177 degree उसके बाद cos 178 cos 189 यह आपको बच्छे देखेंगे वही कैसे करें जो पहली बार इस question को देखेंगे कि कि इसको solve कैसे करें कि cos की value कैसे निकाल लें हमें तो पता ही नहीं हमें cos की value पता है 0kos की 030 की 45 की 60 की और 90 की हमें तो इनी की value पता होती है ज़्यदा से जदा पी 7445 या फिर आपकी और पुछेगा तो उसको निकाल लेंगे हम लेकिन आप इनकी value निकाल लें फिर value put करें लेकिन आपको एक सीज पता होनी चाहिए कि को शनलब मैं की value आपकी क्या होती है 0 क्या होती है वही अगर मैं को कोस की हाँ पर बात करो कोस 01 होता है कोस 90 कितना होता है आपका जीरो होता है तो आप एक बात बताओं उझे एक से लेकर दो फिर शुरू कहां तक है 189 तो बीच में कहीं ना कहीं आपका कोस नबब भी आया होगा एक दो तीन चर पांच से साथ आठ नो दस इस तरीके से बीच में कहीं ना कहीं कोस 90 भी आया होगा और यह सारी की सारी टर्म क्या है मिल्टिप्लाइ में है और कोस 90 की वैलू मैंने क्या बताई 0 तो जब यहाँ पर हमें वैलू रखने की जरूरती नहीं है यहां कोस 90 की कोशन आये चाहे कितनी भी टर्म लिखी हो multiply में हो कुशन मैं बार-बार बोलो multiply में होना चाहिए अगर वहाँ कोश 90 बीच में आ रहा है तो आंसर होगा जीरो आंसर होगा जीरो आगे चलते हैं अगला कुशन कुशन रीड करो वैलू बतानी है अगले कुशन में कि 10-4 इस तरीके के कुशन भूद पूछे जाते जितनी भी आपकी टाइप है सारे की सारी हम कवर करेंगे कि 10-4 10-43 10-47 और 10-86 यह कुशन यहाँ पर मैंने लिख दिया है इसकी वैलू बतानी है क्या जब इस तरीके से इसका मतलब इस सारी टर्म क्या है मल्टिप्लाई में है किसमें है मल्टिप्लाई में तो इस तरीके के कुशन करने से पहले मैं आपको कुछ फोरूले बताता हूँ य यदि A पलस B दोनों का सम कितना हो 90 यह फिर उल्टा होता है यह बराबर दिया है तो यह यूज़ करना होगा अगर A पलस B 90 है तो यह यूज़ करना होगा ऐसे कुशन आए हैं आगे हम डिसकस करेंगे साइने कोस B के बराबर होता है और 10 A बराबर होता है कोट B के और एक रहे गया आपका साइन सीकेंट को सीकेंट का ठीक है साइने कोस B अब इस कोलता कर दो तो को सीकेंट किसके बराबर हो जाएगा सेकेंट के अब एक बात बताओ मुझे जो यह चीज़ है आपर 10 A बराबर है, quote B, quote B को मैं क्या लिख सकता हूँ, 1 बटा 10B, 1 बटा 10B, और 10 इधर हाएगा, तो multiply हो जाएगा, 10 A multiply, 10 B is equal to 1 यानि कि जब दो term आपकी दी है, 10 A, 10 B और A और B मिलकर कितना बनाए, आपका 90 बनाए तो उन दोनों की multiplication कितनी होगी, 90 अगर ये चीज़ समझ में आगी, तो question सोल, अगर A plus B 90 है, तो sign A cost B के वराबर होगा, और 10 A, quote B के वराबर होगा, तो मैंने quote को लिख दिया, 1 बटा 10B, और 10B को मैं इधर ले गया, तो दोनों की multiplication कितनी हो गई, 1, यही हमें use करना है, अब देख लो, जो भी दो 10 है, जिनका योग 90 बने, किस का 4 का किस के साथ बनेगा योग 90, 86 के साथ, और 43 और 47 मिलके क्या बनाएंगे, 90 तो यानि कि जो 2 टन मिलके 90 बनाएं, उनकी multiplication कितनी हो जाएंगी, 1, होगी की नहीं तो यानि कि 10 4 और 10 86 हो गया, 1, उसके बाद 10 43 और 10 47 भी कितना हो गया, 1 और 1 multiply 1 क्या हो गया, 1, तो answer यहाँ पर क्या हो जाएगा, 1, यदि आपको ये concept पता था, तो question 1 minute में हो जाएगा, 1 minute भी नहीं लगने वाली है, 10 second में question देखते ही, कैसे 10 4 और 86, 1, 43 और 47 1, तो एक answer आगा, कितना time लगा, अगर concept आपको पता है तो इसी तरह की concept यदि आप सीखने साथे हैं, यदि आपको वीडियो मस्त लग रही है, पढ़ाया, वा समझ में आ रहा है कि हाँ कहीं न कहीं हमारे useful है तो वीडियो को share जरूर कर दे, comment करके भी जरूर बताया, क्योंकि आपके comment से ही motivation मिलता है कि वीडियो कैसे बन रही है चलते हैं आगे अगला question से उसी concept पे लिया है, मैंने जो अभी बताया आपको, कि sign ये question वही है, जो आपके बार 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 पुछे जाएंगे is equal to cos 3y plus 20 अब यही तो बताया मैंने और x plus y की value बतानी है क्या होगी, अभी मैंने क्या बताया, कि या तो उल्टा, देख लो खुदी क्या बताया मैंने, कि sign ने बराबर है, cos भी ये दिया हुआ है, तो हमें मानना है कि a plus b की value क्या होगी, 90 अगर ये दिया है, तो ये चलेगा अगर a plus b 90 है, यहाँ पर a plus b 90 हो रहा था, किसी दो का नब तो यानि कि ये दो term क्या हो रही थी equal या फिर multiplication 1 हो रहा था तो यही हमें पहला use करना है यहाँ पर क्या, कि sign a बराबर है, cos b है sign a बराबर है हमें पता है, कि sign a बराबर होता है, cos b के, अब यहाँ पर a की value 3x minus 20 और b की value 3y plus 20 है अब ये दोनों बराबर है तो a plus b क्या हो जाएगा 90, तो रख दो भई a की value क्या है, 3x minus 20, plus b की value क्या है, 3y plus 20, is equal to 90, इतना आपको करना था यदि sign a cos b के बराबर दिया है, तो a plus b की value कितनी हो जाएगी, 90 अब solve कर लो, 20 से 20 कट गया, 3x और 3y से 3 common आगया, तो अंदर बचा x plus y is equal to 90, अब x plus y की उसने value पूची है तो ये 3 कहां आजाएगा, 90 के नीचे, और ये कट के कितना हो जाएगा, 30 तो x plus y की value कितनी आगई 30 degree आगई अब खुदी देख लो, यदि concept आप लोगों को आ रहे हैं, तो कितनी देर में question हो रहे हैं, आप कुछ भी time नहीं लग रहा है, आगे चले आगला question है same इसी concept पे identity पे based है, देको trigonometry यदि आपको formula आते हैं, तो question आप इतनी जल्दी कर लेंगे, कि और उसे आगे आपके पास time time बचेगा, बाकी सारी तीज़े जहां पर आपको confusion है, पेपर को भी revise कर लेंगे आप जल्दी से जल्दी अगर आपका math fast है, तो time कुछ नहीं लगने वाला हर्याना के देखो भई हाँ पर m square और n square की value थी है, क्या है, पूछी है, तो आपको क्या करना है, इसका square करेंगे इसका square करेंगे, तो यानि कि दोनों तरफ square होगा, होगा की नहीं, तभी तो m square n square बनेगा, और दोनों को जोड़ना है, तो m square plus n square क्या बनेगा, m square की वेलु कितनी है को स्वास्थ के एंड THE कि वैलू क्या है जो स्वास्ट की याद रखना है कि को स्वास्ट के रिए विझा जोग नहीं होगी यदी if a plus b का योग 90 है ये आप लोगों को ध्यान रखना है आप लोगों को ये ध्यान रखना है तो देख लो गई a plus b की value कितनी है 90 है तो 20 और 70 90 हो गया तो इन दोनों का योग कितना हो जाएगा एक हो जाएगा तो answer क्या जाएगा यहाँ पर एक कुद देख लो कितने असान question है यदि आप को चीज़े पता है कि question कैसे solve करने है आगे चलते हैं इसी तरीके से मज़ा आने वाला है बाकी भी classes में तो reasoning की classes भी हमने start कर रखी है math की भी कर रखी है हर्याना जिक्के की भी कर रखी है मेरा थन आप लोगों को हिंदी की मैं दे दूँँगा एक की class में group D के लिए आगे चलते हैं next है आप देखो यह जो concept है मैंने algebra पहली वीडियो में करवाया है यदि जिसने पहली वीडियो देखी है मेरी तो उसमें यह करवाया हुआ है वही चीज़े यूज होने वाले है 10,100 ठीटा कितना भी पूछ ले 100,000,2005,000 कितना भी पूछ ले तो यह value पूछे आप से यह दे कर आप देखो दो तरीके से यह आपके question पूछे जाएंगे यह आपर देखो यह अगर 10 ठीटा है यह क्या है 10 ठीटा तो 10 ठीटा को हम क्या लिख सकते है 1 बटा 10 ठीटा is equal to 2 तो देखो algebra में मैंने पढ़ाया था कि x plus 1 by x की value यदि 2 है x की जगे यहापर 10 ठीटा है plus 1 by x यानि कि जो यहाँ पर है वो 1 के नीचे है और बराबर 2 है तो x की value क्या हो जाएगी एक हो जाएगी algebra में पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था कि x plus 1 by x की value यदि 2 है तो x की value कितनी हो जाएगी भी 1 आप देखो 10 ठीटा प्लस 1 by 10 ठीटा तो x की जगे यहापे 10 ठीटा है उपन निचे 2 है तो यानि कि x x की जगे यानि कि 10 ठीटा है नहीं अंदर आएगा कोट थीटा की पावर सो इसको ऐसे लिख सकते हैं तो टेन थीटा की वैलू कितनी है एक और इसको मैं लिख सकता हूँ तो मैं इस question को करने का एक और तरीका यहाँ पर देख लो देखो जब भी इस तरीके से question दिया है कि value कितनी है दो है तो इसकी value भी एक मान लो और इसकी value भी एक मान लो क्या मान लो एक कि 10 की भी एक value है quote की भी एक value है 10 की भी एक value है quote की भी एक value है तो 10 की 1 value quote की 1 value तो 1 की power 101 और quote की 1 1 की power 101 तो 1 जमाहिक 2 दूसरा method ये था ये भी आप कर सकते हैं आगे चलते हैं next हार एक चीज यहाँ पर सीखने को मिलेगी आपको हार एक चीज देखो कोशन को एक बार अगला कुशन है आपर दिया है कि 10 थीटा की वैलो तीन बटे चार है अगर आपको स्पीड कम यह ज्यादा लग रही है जिसको ज्यादा लग रही है स्पीड ठीक है तो वो कम कर सकता है अपनी यूटूब में सैटिंग होती है कि कौन सी स्पीड पर आपको देखना है ठीक है अगर आपको कम लग रही है तो आप ज्यादा पर करके देख सकते हैं 1.5 पर देख सकते हैं यह फायदा है आपर उठा सकते हैं थीटा यह क्या है एक्यूट एंगल है तो हमें को सिकेंट थीटा की वैलू बता तो यहाँ पर हम दो तरीके से कुशन कर सकते हैं कैसे या तो आप इंटिटी यूज कर लो या भी ट्रीपलेट से यूज कर लो आई याटिटी यह से आप मेरे को 10 थीटा की वैलू बर पता है तो मेरे को पता है कि को सिकेंट इस के थीटा माइनेस, कोट स्केर धीटा की वैलू प्या हूती है भी बन होती है, अड़न है कि नहीं? तो यहाँ पर कोशेकंट की वैलू निकाल ली है तो कोट की यहाँ से निकाल लो भी, तो कोटить हीटा क्या हो जाएगा इसका उल्टा तो यानि कि 4 उपर और 3 नीचे आगई value, solve हो गया वेस question तो cosecant square theta यहाँ पर value put कर दो और code theta की value क्या है होई 4 बटे 3 और इसकी power 2 है बराबर 1 तो इसको उदर ले जाओ तो cosecant square theta is equal to 1 इदर जाके क्या हो जाएगा plus 4 का square 16 और 3 का square 9 इसका LCM लेके इसको solve करोगे निचे 9, इदर आएगा 9 plus 16, 16 आप 9 25 बटे 9 25 बटे 9 तो यह तो cosecant square की value है तो हमें तो cosecant की चाहिए हमें किसकी चाहिए cosecant तो यह होज़ेगी root 25 बटे 9 25 का root होता है 5 और 9 का root होता है 3 तो यह क्या होज़ेगा 5 बटे 3 तो आंसर होज़ेगा 5 बटे 3 तो इस तरीके से आपको identity use करनी है यहाँ पर कितना होज़ेगा 5 बटे 3 clear है कि नहीं आपको आगे चले या फिर आप इस question को triplet से उससे भी कर सकते है triplet से आप मैं रहकों पता है कि यह क्या है 10 theta उसने दिया कि theta acute angle है तो right angle triangle आप बनाएंगे theta acute है, noon है यह 90 है तो 3, 4, 5 आपको triplet use करना होता 10 theta क्या होता है permanently black यानि कि perpendicular upon base तो यह 3 है यह 4 है तो triplet हो जाएगा आपका 3, 4, 5 तो आपको याद करने होंगे triplet 3, 4 और 5 तो इसकी help से हमने एक इसकी भी value पूचे, cosecant theta की value पूचे है तो यहाँ पर रख दो cosecant की value क्या होती है तो 1 by sin जिसको याद नहीं है तो PYH तो H by P, यानि कि hypertonus upon base, hypertonus की value कितनी है आपकी 5 और perpendicular की कितनी है 5 बटा तो इससे भी आप कर सकते हैं सीधा, triplet इसकी help से triangle बनाओ, और triangle से किसी की value पूचले, उस triangle की मदद से, यह आपका perpendicular, यह अपना base यह अपना hypotenuse तो इससे हम value put करके किसी की भी निकाल लेंगे जिससे भी आपकी इच्छा हो आप कर सकते हैं अगला चलते हैं, question यह भी one of the most important question है आपका अब देखो, क्या दिया है कि सीकेंट ऐल्फा plus 10 ऐल्फा की value यदि 2 है सीकेंट ऐल्फा पिल्फा की value क्या है यापर, 2 है तो हमें बताने है साइन ऐल्फा की value अब देखो, आपको यहाँपर कुछ हैं, टरम याद करने होंगी जब कभी भी secant plus 10 alpha की value दो दी है जब कभी भी आपको यहाद रखना है कि secant plus 10 alpha की value यदि x है यहाँ पर कुछ भी हो सकता है x है तो 3 आपको चीज यहाद रखना है तो secant alpha की value क्या होगी x square plus 1 by 2x 10 alpha की value क्या होगी एक यहाँ पर वो जाएगा minus x square minus 1 by 2x और sin alpha की value क्या होगी x square minus 1 और x square plus 1 ये आप लोगों को याद रखनी है जब भी secant plus 10 alpha की value x है x की value यहाँ पर कुछ भी हो सकती है तो इनकी value आप से पूछेगा 3 में से किसी भी एक की तो ये direct आपको याद रखने है तो direct याद होंगी तो formula z से आप कर लेंगे देखो अब secant plus 10 alpha की value x है यानि की x की value यहाँ पर 2 है तो हमें sin alpha पुछा है तो sin alpha मैंने क्या बताया x square minus 1 by x square plus 1 x की value क्या है 2 तो 2 का square करेंगे भी 4 minus 1 नीर्चे 2 का square करेंगे 4 plus 1 तो क्या होजेगा 3 बटे 5 है और 3 बटा 5 की value क्या होती है point 6 कितनी होती है point 6 तो यह चीज़े आप लोगों को याद रखनी है कि जब भी इस तरीके का प्रेशन आपसे पूछे value देखें तो इन में से कोई भी एक value आपसे पूछेगा ही पूछेगा चाहिए वह आपका CGL का एक्जाम है चाहिए वह आपका MTS का है चाहिए आपका वह ग्रूप D का है चाहिए वह हर्याना का कोई भी एक्जाम में प्रेशन जरूर आए एसाइन ठीटा प्लस बी कोस्ट ठीटा टाइम विस्ट बिल्कुल नहीं करना है समय बहुत कम है आपके पास तो अपनी त्यारी कर दो बरदस्त तरीके से हम तो यहां पर दिया है बी साइन ठीटा की value क्या होगी इस तरीका का प्रेशन आपको पूछना है क्यों कैसे करेंगे इस टाइब का प्रेशन इस टाइब के प्रेशन में आपको एक चीज़ याद रखनी है क्या जो वैल्यू आप से पूच रहा उसको हम माल लेते एक्स उसको क्या माल लेते हैं भई हमने उसको माल लिख स Matter कि वह X है एकसे तो ये परफनतों आपको याद रखना है टाइप बी यहां पर आ है तो ऑवा है तो जीमेंगे पहले क्रिकौस पहले लिख देगा साईन वाधन में और साइन होगा माइनस अगर आपको direct याद है तो असान होगा नहीं तो आप proof करने में लगे रहेंगे scare करेंगे दोनों तरफ फिर उसको add करेंगे फिर काटेंगे पीटेंगे तो लंबा लग जाएगा समय तो याद रखना है कि A trigonomet देखो math का concept क्या है कि चीज़े याद है आपको चीज़े apply आपको आने चाहिए और याद कैसे होंगी लिख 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 के है जितनी जैदा चीज़े आप याद कर लेंगे तो उतना आप लोगों के लिए भैतर होगा आप दिखो या लग से star mark करके note करके लिख लोगे जब A sin theta plus B cos theta की value C है इदर जो C है इसका square कर दो इदर जो नीचे है X square कर दो और कर दो प्लस बैस इतना आपको करना है और question हो गया खताव अब value किसकी पूछी है A cos theta minus B cos theta और इसकी value क्या मानी है हमने X इसका मतलब X की value निकालनी है एकस की value निकालनी है भई तो निकाल लो न इदर ले आओ इसको C को तो A square plus B square इस C को में इदर ले आया क्या हो गया minus C square is equal to X square इस X की ही तो value निकालनी थी तो X की value क्या हो जाए कि इदर आके यह root बन जाएगा प्लस माइनस A square plus B square माइनस C square is equal to X तो यह हो गया आपका question खतम इसमें है A square plus B square माइनस C square B में इतना सा question आपको करना था यह clear है तो यह आपको चीज़े हैं आप पर याद रखनी है नौट करके जब भी यह चीज़ दी है तो यह यहां तक होगा ही होगा नौट मार करके कर ले आगे चलते हैं अगला question दिया है तो ट्रिपलेट से करके देखेंगे इसको भी हम एको sign की value दी है इस साइन थीटा की 5 बटे 13 और थीटा acute angle है तो यानिकी acute का मतलब बना दो new cone या right angle triangle बना दो थीटा आपका क्या है acute है तो हमें पूछा है यहां पर कि under root court theta plus 10 theta की value बताओं अब कैसे बताओगे बई साइन थीटा हमारा क्या होता है साइन थीटा होता है पर्पेंडीकुलर अपों 2 या या पर्पॉंड आपन्यार यनिकी यह व्लोजर है ये हैच है और यह b है तो आपका ट्रिपलेट होता है यह पांच बारा और तेरा यानि की जब बाइश दिया हो परेंडियूकोलर परेंडिया लिखिर कितना दिया है फाष, अपूर हाइपनीस यानि के तेरा दिया है तो यह वैल्व क्तमियां डीक क्पारण दिया है ketげ कितनी आएगी। तो ये यूज करकर निकाल लिया अब हमने value, अब value किसके पूछ रहा हो, quote theta, quote theta क्या होता है, 10 theta होता है, p by b, perpendicular upon base और quote हो जहेगा, फिल्टा base upon perpendicular, तो value रख दो, base की value 12, perpendicular की value 5, perpendicular की value 5, base की value 12, आप इसको 60 करना है सिरफ निचल्शिय मा गया 60 तो बार पांच 12 12 24 कि यह आपका हो गया 139 बटे सार्थ ए और एक सूनेटर का आपका क्या होता है तेरा होता है कितना होता है तेरा और शाट को आप क्या लिख सकते हो च्यार गुणा में 15 तो 15 का कुछ आएगा नहीं च्यार का भारा जाएगा दो और रूट 15 रह जाएगा अंदर तो आपका अंसर आ गया 13 बटे 2 रूट 15 तेरा बटे 2 रूट 15 जल्द बाजी में ये मत करा न टेक 13 सही 2 बटे 15 वो अलग है कभी किया किया कोशन देखो ना आगे चलते हैं नेक्स कोशन रीड करो इसको सरल करना है कि कैसे करना है सरल करना है इसको कैसे करना अगला कोशन कि कैसे करोगे इस कुश्यन को कि two seven theta very very single question है दिखने में यह कुश्यन असा मुश्किल से होते हैं लेकिन हैं बिल्कुल असान हमें value धी है two seven theta और हमें value निकालने है cos theta upon one plus chord अब देखो यहाँ पर दो तरीके से हम कुश्यन कर सकते हैं तो value पूटिंग से करो नहीं तो value पूटिंग के बीना काम चल रहा दिखते ही मेरे को दिख रहा है यहां पर की फोर्मूला बन रहा है अगर आपने प्रेक्टिस की है तो यहां पर ध्यान से देखोगे कि कोस ठीटा वन प्लस टैन स्क्रीटा अगर मैं साइन ठीटा वाय कोस ठीटा लिख सकता हूं कि नहीं डिवाइड में ही तो है उपर लिख दिया मैंने ठीक है यहां इधर लिखलो लो गार नहीं प्लिखना चारे तो डूसाइन ठीटा बाइस कोश्टे थीन को नीच इर्फ क्या है अलग से टैन स्केयर टीटा है कि नहीं ऐसे अब स्कूर्ट 10 में बदल लो पूरे को तो साइन बाइक को स्क्यों फेलिग टैन टीटा क्या हो जेगा तैन थीन ठीटा ऊनीची हो गया वन प् formula होता है यह formula होता है हमारा sine 2 theta ka formula होता है 10 की term में तो answer क्या हो जाएगा है यहांपे sine 2 theta sine 2 theta का formula होता है 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta direct formula based भी आप से question फूच लिए जाते हैं तो याद रख लेंगे तैली ग्रावां चानल पर तो वहहांपर आप देख ले। और याद कर ले नविल्कुल डिक्तो आगला है वालू पूछे आप सा कि 8COS 10COS 20-90ohnout कोस फूर्टी इसकी वैलू हमें बतानी है कि क्या होगी च्यार ओप्षन दिए गए हैं इनकी वैलू बताओ अब देखते हैं इनकी की वैलू तो हमें पता नहीं क्या होगी तो अब मैं इसको क्या कर सकता हूं भई मेरे को एक चीज पता है कि टू साइन ठीटा को से टा यदि मल्टिप्लाइब में है तो उनको मैं साइन टू ठीटा लिख सकता हूं बेसिक से फोर्मूले है तो टेक्नोमेटरिक आपके साइन ख़िए , सुनट हो से लेकर अब इहां पर कोश्थ तो है साइन कहा से लेकर आऊ तो मैं क्या करता हूं इसको इस तरीके से तोड़ता हूं तो च्यार गुणा दो 9 को मैंने तोड़ लिया अब उपर नीचे मैं क्या करता हूं साइन दस से मंटीप्लाई कर देता हूँ और साइन दस से डिवाई देता हूँ बाकी यूं काई लिख देते हैं, बाकी यूं काई बाकी मेरा कोशन सोल इस तरीके से लिख देना अबैस ठीक है, कि चार गुना दो आठ हो गया, इसको मैंने ऊपर निचाए, देको कट गया तो खतब है न, मेरे को वो फोर्मॉला यूज करना है, आप दो यह टू साइन धीता कोश धीता, टू सैन धीता कोश धीता क्या हो गया टू साइन धीता कोस धीता, साइन टू धीता, यानि कि अंगल डबल हो जाएगा तो च्यार गुणा में साइन 20 अब मेरा फॉर्मूला अपने आप ही बनता चला जाएगा आप जूरती नहीं है अब देखो कोसी कोगो साइन 20 कोसे तो इसको भी तोड़ लो दो गुणा में दो इसको मैं दो गुणा में दो है अपर ही तोड़ लेता हूं द के दो बार लेखने की बहाएं दो गुना अब यह Sep बन गया formula two sine theta two sine theta Kost theta sign का double तो याने कि दो गुणा में sign का double कितना हो गया 40 कितना हो गया 40 अब यह फिर दुबार से formula बन गया मेरा क्या sign 80 sign 80 लेकिन एक चीज़ आप भूल रहे हो कि नीचे भी बार बार क्या लेके चलना है अब ये यूज होगा यहाँ पे शाइन दस साइन 10 छाइन 10 को ठीक है आप एक बात बताओ मेरको कि साइन 80 होता है आपका लिख सकते हैं आप शाइन 90-10 90-10 लिख सकते हैं कि नहीं 90-10 और sin 90-theta आपका होता है cos theta तो यानि कि cos 10 हो जाएगा ये और नीचे क्या है sin 10 है और sin 10 cos by 10 क्या होता है cos 10 क्या होता है cos 10 होता है तो the answer हमारा हो जाएगा तो ये आपके formula है आपर use हुए है 2 ठीक है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कौन कौन से 2 sin theta cos theta और sin 90-theta क्या होता है आपका cos theta होता है ठीक है 90-theta क्या होता है cos theta और cos by sign क्या होता है cos अगला question है सेम ये वही है जो अभी बताया था सबसे पहले मैंने इसलिए दुबारा से लिया सब्सक्राइब करता है एक और question important है अधको sign 47 by cos 43 का square एक लाइन का question है यदि आपको चीजे समझ में आ गई है तो आप cos 43 sin 47 दोनों तरफ सेमी चीज है minus 4 इसको छोटा कर देते हैं cos square 45 सब्सक्राइब करते हैं चोटा इसकी वैल्यू हमें बतानी है क्या होगी आप देखो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था क्या कि कि साइन ए बराबर होता है cos b के sin a किसके बराबर होता है cos b के यदि a plus b का सम कितना हो 90 हो आप देखो 47 और 43 कितना होगा सम 90 तो 90 है तो यानि कि उपर और नीचे वाले क्या होंगे बराबर होंगे बराबर होंगे तो क्ट जाएंगे यानि कि एक सेम इहां पर cos 43,cos 47 बराबर होंगे क्यूं होंगे क्योंकि दोनों का सम कितना है 90 है 90 है तो दोनों बराबर तो दोनों बराबर तो क्ट दे माइनस में 4 cos 45 की driving होती है एक बटा लूट डो का स्केयर स्केयर है तो स्केयर कोस्ट 45 की वालू क्या होगी एक बटा दो अब एक का स्केयर एक का स्केयर एक माइनस च्यार एक बटा स्केयर करो root 2 का square कितना हो जाएगा 2 और ये कट गया 2 से 2 तो 2 minus 2 1 और 1 2 और minus 2 कितना हो गया 0 कितना हो गया 0 हमारा आजाएगा यहाँ पर answer समझ में आया आगे जलने हैं next question हमारा अब देखो question दिखने में तो कितना है भेड़ा अब करने में कुछ भी नहीं है लपूसा question है sign 4 cos theta cos 4 theta plus 2 एक चीज़ आपको बताऊंगा जब भी जब भी कितना भी लंबा question क्यों नहीं हो यदि आपको 12 sign square theta cos square theta इसकी वैल रुबतानी कितना भी लंबा question क्यों नहीं बना दे अगर वो पूरा question सिरफ और सिरफ sign और cos में है उसके अलावा कुछ भी नहीं है पूरा question sign और cos में है तो put theta 0 theta को क्या put कर दोगे 0 याद गर लेना पूरा question यदि sign और cos की तर्म में है इसका अलावा कुछ भी नहीं है theta को 0 put कर दो और answer 3, sin g theta sin theta मतलब sin 0 की value 0 cos 0 की value होती है 1 plus 2 sin theta 0 put करोगे तो sin 0 0 cos 0 की value होती है 1 1 का power कुछ भी हो नहीं रहेगा multiply plus 12 sin यहाँ पर 0 put करेंगे तो cos 0 होगा 1 क्या होगा 1 बस इतना आपको करना था sin theta की value 0 0 की power कुछ भी हो 0 cos 0 की power 4 है तो यानि cos 0 क्या होता आपका 1 होता है 1 की power 4 1 होगा इस तरीके से आपने solve किया अब 0 plus 1 1 1 गुना में 3 3 0 plus 1 1 1 गुना में 2 2 अब यह 0 से multiply होगा तो यह तो हो गया खतम तो 3 और 2 कितना हो गया भी 5 है तो कौन सा option होगा आपका 5 clear है पूरा question sin cos में है तो theta को 0 put करना है और आपका question खतम clear है तो यह थी आपकी question trigonometric है यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो like करना ना भूलिएगा तो इसी तरीके से advance math में लेकि आतर होगा आप लोगों के लिए तो sport जरूर कीजिए share जरूर कीजिए comment करके भी जरूर बताएगा आप लोगों को वीडियो कैसे लगी thank you